नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों यदि आप लोग Static gk Current affairs और जीके जीएस का एक अच्छा सा तैयारी करना चाहते हैं तो आपको इस चैनल पे एक अच्छा अच्छा जो है शानदार कंटेंट हमेशा जो मिलता रहेगा। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और कंटिन्यू वीडियो आप लोग जो है देखते रहें। स्पेशल आपका जो है ये Bihar ssc CGL का जो है और अभी आपका अगस्त से जो ग्रुप डी का एग्जाम स्टार्ट होगा तो उसके लिए हम आपका जो है कंटिन्यू वीडियो लाते रहेंगे Static gk का और जीके जीएस का और आपका जो स्पेशल Current affairs का वीडियो। ओके, और आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प होगा, तो आप लोग जो है चैनल के साथ जरूर जुड़े। ओके, तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे Static gk के ऊपर और इसमें आपका जो थर्टी Question दिए हैं तो आपके लिए एक जो है प्रैक्टिस सेट टाइप का भी रहेगा और यदि आप लोगों को नहीं आएगा तो आप लोग अच्छा से इसको जो है सीख भी लीजिएगा। ओके, तो चलिए हम लोग जल्दी से स्टार्ट करते हैं और ये जो है सभी Question आपका देख लेते हैं। ये आपको जो एसएससी के एग्जाम में, रेलवे के एग्जाम में और जो अभी आपका Bihar ssc CGL होगा उस एग्जाम में भी बहुत हेल्प करेगा। ओके, और Bihar ssc CGL के लिए ये स्पेशल रहेगा और आपको उसके लिए हम जो है चैप्टर वाइज भी वीडियो लाएंगे। मतलब जैसे जीके का आपका जैसे पॉलिटी है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, साइंस है, सबका जो है चैप्टर वाइज भी वीडियो लाएंगे और आपका जो है टेस्ट सीरीज टाइप का भी वीडियो लाएंगे और आपका जो Current affairs का भी अच्छा अच्छा वीडियो जो ला के देते रहेंगे। सप्ताह में दो दिन दे दें, तीन दिन दे दें, लेकिन आपको जो कंटिन्यू ये एग्जाम तक चलता रहेगा, जो आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट हेल्प होगा। ओके, और इसके लिए कोई आपको ये चार्ज नहीं लग रहा है कि मतलब जैसे कि आप इतना फीस दीजिए, व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़िए, ये सब कोई फालतू काम यहाँ पे नहीं हो रहा है। ओके, आप लोग बस जो है चैनल को सब्सक्राइब करिए और अच्छा से कंटिन्यू जो है देखते रहिए, जहाँ तक हो पाएगा आपको हेल्प करने की कोशिश की जाएगी। ओके, तो दोस्तों चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप लोग यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। ओके, और जो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए जल्दी से तीस का तीस Question हम लोग देख लें और आप लोग भी कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आपको तीस में कितना सही हुआ, पहले से कितना आता था। ओके, तो इसमें कुछ Question मतलब आसान भी है, कुछ Question थोड़ा मतलब ये टफ टाइप का है, ज़्यादा अच्छा Question है। ओके, तो आइए, और कुछ Question जो भी मतलब जैसे एग्जाम में ये रेगुलर Question आते रहते हैं उस टाइप के भी हैं। ओके, और ये सभी Question आपका जो है bssc, SSC, railway सभी का जो प्रीवियस Question है जो कि आपको आगे भी फ्यूचर में एग्जाम में हमेशा आते रहेगा। ओके, तो चलिए, तो दोस्तों पहला Question क्या है कि मारफती गीत डैश के पारंपरिक लोकगीत है, मतलब किस देश का ये जो है आपका पारंपरिक लोकगीत है। तो आपका ये ऑप्शन है अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल। तो दोस्तों जल्दी से कंफर्म कर लीजिए कि इसका जो सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, बांग्लादेश का ये जो है आपका पारंपरिक लोकगीत है कौन, मारफती। ओके, चलिए देखिए Question नंबर दो। Question नंबर दो क्या है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का कंठ संगीत रूप नहीं है, मतलब ये जो है वोकल फॉर्म नहीं है, कौन सा। तो आपका ऑप्शन है धमार, पखावज, ध्रुपद और अंतिम ऑप्शन है तराना। तो दोस्तों इसमें से आपका जो है कौन कंठ ये संगीत का रूप नहीं है, तो इसका जो सही आंसर आपका होगा दोस्तों पखावज। पखावज जो है आपका हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का ये वोकल फॉर्म नहीं है। ओके, चलिए अगला देखें।
और ये जो तीनों हैं वो आपका ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का ये वोकल फॉर्म है। कौन? ये आपका जो धमार, ध्रुपद और तराना। आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा और इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आते हैं। चलिए तीसरा नंबर देखें, तीसरा क्या है? यक्षगान लोक नृत्य का संबंध किस भारतीय राज्य से है? तो आपका ऑप्शन है केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, अंतिम ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी कर्नाटक। ओके, चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर चार, चौथा नंबर क्या है दोस्तों? डांडिया लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो आपका ऑप्शन है हरियाणा, पंजाब, गुजरात, अंतिम ऑप्शन राजस्थान। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डांडिया लोक नृत्य कहाँ का है? ऑप्शन सी गुजरात का। ओके, चलिए अगला देखें, पांचवा नंबर क्या है कि ये डैश भारतीय राज्य में विवाह के दौरान लोकप्रिय लोक नृत्य विया हुल्ला गिद्दा किया जाता है। मतलब ये एक आपका जो है नृत्य है, डांस है, विया हुल्ला गिद्दा, और आपका जो है कभी कभी सीधा जो है गिद्दा भी लिखता है। ओके, ये आपका जो है मतलब लिखता नहीं है, लेकिन इसका जो आपका नाम है ये विया हुल्ला गिद्दा, तो यह किस राज्य का आपका जो है लोक नृत्य है? तो ये ऑप्शन है झारखंड, पंजाब, गुजरात, उड़ीसा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा? विया हुल्ला गिद्दा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पंजाब। ओके, चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर छः, छठा नंबर क्या है दोस्तों? निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य गोवा का लोक नृत्य है? तो आपका ऑप्शन है फगुआ, फुगड़ी, बिहू, माच। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? गोवा का लोक नृत्य कौन सा है? Option B Fugdi. Okay, Fugdi जो है वो आपका जो है गोवा का लोक नृत्य है। चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर सात, सात नंबर क्या है? जवारा नृत्य जो धन का उत्सव मनाने के लिए एक नृत्य शैली है, उसकी उत्पत्ति किस राज्य में हुई है? मतलब ये कहने का अर्थ है कि ये जो है मतलब जवारा नृत्य किस राज्य का ये मतलब एक तरह से नृत्य शैली है? तो आपका ऑप्शन है मध्य प्रदेश, राजस्थान, केरल, गुजरात। तो दोस्तों बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, ये आपका जो है मध्य प्रदेश का एक जो है नृत्य शैली है। कौन? जवारा। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला देख लें, यह आठवां नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कर्नाटक संगीत का रूप नहीं है? तो आपका ऑप्शन है कृति, थिल्लाना, श्लोकम, टप्पा। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? कौन सा एक कर्नाटक संगीत का रूप नहीं है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी टप्पा। ये जो है आपका टप्पा जो है कर्नाटक संगीत का रूप नहीं है, यह जो है पंजाबी संगीत का एक रूप है। टप्पा कहाँ का है? पंजाबी संगीत का एक रूप है। ओके, चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर नौ, कुचिपुड़ी कहाँ का नृत्य प्रणाली है? तो आपका ऑप्शन है केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक और अंतिम ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों ये तो आसान क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी कहाँ का है? ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश का। ओके, चलिए अब देख लें अगला क्वेश्चन नंबर दस, निम्न में से कौन सा लोक जनजातीय नृत्य कर्नाटक से संबंधित है? तो आपका ऑप्शन है यक्षगान, विधि, जात्रा, झोड़ा। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? कर्नाटक से संबंधित है, ऑप्शन ए, ये यक्षगान। ओके, तो चलिए अब देख लें अगला आपका ग्यारह नंबर। ये ग्यारह नंबर क्या है दोस्तों? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि राजस्थान के कालबेलिया लोक गीतों और लोक नृत्यों को ये यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक एक विरासत की प्रतिनिधि सूची में किस वर्ष शामिल किया गया था? तो आपका ऑप्शन है 2017, 2015, 2010, अंतिम ऑप्शन है 2012। तो इसको किसको? कालबेलिया जो कि मतलब राजस्थान का क्या है, लोक गीतों का एक और जो है लोक नृत्यों का एक शैली है, जिसको आ, ये मतलब यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक जो है विरासत के रूप में शामिल किया गया था कब? तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ये जो 2010 में शामिल किया गया था। तो आप लोग भी अच्छा से ध्यान में रखिएगा। और आपको ये भी जो पूछा जा सकता है कि कालबेलिया कहाँ का एक जो है लोकगीत लोक नृत्यों की शैली है, तो ये राजस्थान का। ओके, चलिए ये मतलब जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये मतलब यूनेस्को की अमूर्त ये सांस्कृतिक विरासत के रूप में शामिल किया गया है, तो इसलिए ये आपका जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर बारह, ट्वेल्व नंबर क्या है कि निम्नलिखित में से कौन एक प्रसिद्ध गायक हैं? तो आपका ऑप्शन है कौशल्या रेड्डी, मजीद बाबा, राजा रवि वर्मा, अंतिम ऑप्शन है पंडित जसराज। तो इनमें से एक कौन प्रसिद्ध गायक हैं? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, पंडित ये जसराज जो हैं वो वो एक क्या है आपका जो प्रसिद्ध गायक हैं और हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का, है ना। चलिए अगला देख लें, तेरह नंबर क्या है, बद्रीनाथ और केदारनाथ मंदिर के गर्भगृहों में निम्न में से क्रमशः किन देवताओं की पूजा होती है? तो आपका ऑप्शन है विष्णु और शिव, शिव और विष्णु, सी नंबर ऑप्शन है शिव और पार्वती, और अंतिम ऑप्शन है विष्णु और ब्रह्मा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा? बद्रीनाथ और केदारनाथ के मंदिरों में किनकी पूजा होती है क्रमशः बताएं आप, मतलब ये इनके लिए कौन और इनके लिए कौन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, विष्णु और शिव। बद्रीनाथ में आपका जो है भगवान विष्णु की पूजा होती है और ये केदारनाथ में आपका जो भगवान शिव की पूजा होती है। ओके, तो ये सही आंसर हो जाएगा ए, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए चौदह नंबर क्या है कि धार्मिक त्यौहार दुर्गा पूजा किस राज्य में उत्साह के साथ मनाया जाता है? तो आपका ऑप्शन है मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, असम, उड़ीसा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पश्चिम बंगाल में, है ना। चलिए अगला देख लें, आपका ये जो है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में माधवपुर मेला मनाया जाता है? तो आपका ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, बिहार, गुजरात, अंतिम ऑप्शन है मध्य प्रदेश। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? माधवपुर मेला कहाँ लगता है? ऑप्शन सी, ये जो है गुजरात में लगता है। ओके, हाँ, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए सोलह नंबर, ये इक्केबाना एक जापानी कला है जो कि डैश से संबंधित है। तो आपका ऑप्शन है कागज़ को मोड़ने से, फूलों को सजाने से, पेड़ों की कटाई से, अंतिम ऑप्शन है रेत पर चित्रकारी से। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, फूलों को सजाने की एक जो है कला है जिसको इक्केबाना कहते हैं और ये एक जो है जापानी कला है। ओके, चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर सत्रह, सरोद में कितने तार होते हैं? तो आपका ऑप्शन है सात, उन्नीस, पाँच, चार। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस तार। लेकिन आपका जो है पारंपरिक जैसे सरोद होता है उसमें सत्रह से लेकर पच्चीस तार तक होते हैं। ओके, हाँ, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिए, सत्रह से पच्चीस तक जो नंबर आ रहा है आपका इसमें एक ही नंबर है उन्नीस, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलिए अब देखें अगला क्वेश्चन नंबर अठारह कि हमारे राष्ट्रीय चिन्ह के नीचे आदर्श वाक्य क्या है? तो आपका ऑप्शन है सत्यम शिवम, सत्यम शिवम सुंदरम, सत्यमेव जयते और अंतिम ऑप्शन है जय हिंद। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सत्यमेव जयते, है ना। चलिए अगला देख लें, ये आपका जो क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य राजस्थान से संबंधित है? तो आपका ये ऑप्शन है रोफ, झोड़ा, विधि, सुइसिनी। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से कौन सा आपका जो है राजस्थान से संबंधित है? ऑप्शन डी सुइसिनी जो है वो आपका जो है राजस्थान से संबंधित है, है ना। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ये आपका जो ये रौफ है वो आपका कहाँ का है? जम्मू कश्मीर का है, है ना। ये ये जोड़ा जो है वो आपका उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड दोनों का है और विधि जो है वो आपका आंध्र प्रदेश का है ना। और ये सुइसिनी कहाँ का हो गया? राजस्थान का। ओके, चलिए अब देख लें अगला और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये ट्वेंटी नंबर क्या है? तबल चोंगली किस राज्य के लोक नृत्य का रूप है? तो आपका ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, असम, आंध्र प्रदेश, अंतिम ऑप्शन है महाराष्ट्र। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तबल चोंगली कहाँ का लोक नृत्य है? असम का। ओके, चलिए अब देख लें अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस, नौटंकी निम्न में से किस राज्य का लोक नृत्य है? तो आपका ऑप्शन है हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, अंतिम ऑप्शन है गुजरात। तो दोस्तों नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। ओके, चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर ये ट्वेंटी टू कि निम्न में से कौन सा लोक नृत्य जम्मू एवं कश्मीर से संबंधित है? तो आपका ऑप्शन है झोड़ा, विधि, रऊफ, अंतिम ऑप्शन है सुइसिनी। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? अभी आपको बताए थे ऊपर, ये जो है मतलब रऊफ जो है इसको ऐसे भी लिखता है रऊफ, है ना। रऊफ आपका जो है जम्मू कश्मीर का लोक नृत्य है, है ना। और ये सुइसिनी आपको बताए थे कहाँ का? राजस्थान का। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, और ये आपका जैसे विधि बताए थे आंध्र प्रदेश का, और झोड़ा जो है वो आपका उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड का। ओके, चलिए अगला देख लें तेईस नंबर क्या है, निम्न में से कौन सा लोक जनजातीय नृत्य उत्तर प्रदेश से संबंधित है? तो आपका ऑप्शन है विधि, सोडा, तमाशा, रौफ। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश से कौन संबंधित है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सोडा। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए अब देख लें अगला क्वेश्चन नंबर चौबीस, पटेटी किसका त्यौहार है? तो आपका ऑप्शन है पारसी, जैन, सिख, अंतिम ऑप्शन है बौद्ध। तो दोस्तों पटेटी किसका है? पटेटी पारसी का है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए अब देखें अगला पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर क्या है, गुरु पर्व सिख समुदाय का सबसे महत्वपूर्ण और पवित्र त्यौहार है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार इसे निम्नलिखित में से किस महीना में मनाया जाता है? तो आपका ऑप्शन है ज्येष्ठ, वैशाख, श्रावण, अंतिम ऑप्शन है कार्तिक। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा गुरु पर्व कब मनाया जाता है? ऑप्शन डी कार्तिक में मनाया जाता है। ओके, चलिए अगला देख लें, ये आपका छब्बीस नंबर, इनमें से किस नदी के किनारे प्रसिद्ध सांस्कृतिक स्थल रानी की वाव, रानी का सीढ़ीदार कुआं स्थित है? तो आपका ऑप्शन है महानदी, यमुना नदी, सरस्वती नदी और अंतिम ऑप्शन है हुगली नदी। तो दोस्तों ये जो है रानी की वाव कहाँ पे स्थित है, किस नदी के किनारे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये जो है सरस्वती नदी के किनारे है और ये आपका गुजरात में स्थित है ना। और ये जो है रानी की वाव आपका किस नोट पे अंकित है, अभी जो नया नोट निकला है, तो ये जो है सौ रुपया का जो नया नोट है उस पर आपका जो रानी की वाव अंकित है। ओके, सीढ़ीदार कुआं है। चलिए अगला देखें सत्ताईस नंबर कि आधुनिक हिंदी साहित्य का अग्रणी साहित्यकार कौन है? तो आपका ऑप्शन है श्रीनिवास दास, मुंशी प्रेमचंद, देवकी नंदन खत्री और अंतिम ऑप्शन है भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका आधुनिक हिंदी साहित्य का अग्रणी साहित्यकार भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। ओके, चलिए अब देख लें अट्ठाईस नंबर, ललित कला अकादमी किसके संवर्धन के लिए समर्पित है, मतलब किसके लिए काम करती है? तो आपका ऑप्शन है साहित्य, संगीत, नृत्य एवं नाटक और अंतिम ऑप्शन है ललित कला। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका होगा ऑप्शन डी, ये जो है ये ललित कला के लिए समर्पित है। और इसका स्थापना कब हुआ था? पाँच अगस्त ये उन्नीस सौ चौवन को। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। उनतीस नंबर देख लें कि भारत में नृत्य, नाटक और संगीत के विकास को बढ़ावा देने की जिम्मेदारी निम्नलिखित में से किसकी है? तो आपका ऑप्शन है ये साहित्य अकादमी, ये जो है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, संगीत नाटक अकादमी और अंतिम ऑप्शन है ललित कला अकादमी। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये संगीत जो नाटक अकादमी है उसका काम है नृत्य जो नाटक और संगीत के विकास को बढ़ावा देना। ओके, चलिए अब देख लें अंतिम क्वेश्चन Question नंबर तीस, कथकली शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से शुरू हुआ था? तो आपका ऑप्शन है केरल, कर्नाटक, राजस्थान, अंतिम ऑप्शन है तमिलनाडु। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कथकली कहाँ का है? ऑप्शन ए केरल का। ओके, तो दोस्तों ये आपका जो है तीस क्वेश्चन था। तो आप लोग भी कमेंट्स करके बताइए कि आपका जो तीस में तीस आया कि कितना आया, है ना। और आपको ये इसी तरह का कंटिन्यू Static gk आपका जो है Current affairs और चैप्टर वाइज जो है जीके जीएस का क्वेश्चन आपका जो कंटिन्यू आते रहेगा। तो आप लोग अच्छा से जो है चैनल के साथ बने रहें और जो कंटिन्यू आप जो वीडियो देखते रहें, आपको बहुत हेल्प होगा। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा से नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।